मित्रों आइए दूसरे रचनाकार को भी सुनिए। गाजीपुर की धरती से हमारे बीच Fajihat Gahamari जी हैं। मैं चाहता हूं आप आए माइक पर सीधे सीधे बिना किसी तमहीद के। देखिए आप इनको देख करके ये लगभग लगभग गेरुआ कुर्ते में है, तो आप इनको भाजपा का आदमी मत समझिएगा, बिल्कुल मत समझिएगा। नहीं आ, ना तो कांग्रेस का समझिएगा, ना सपा का, और बसपा का तो कतई नहीं, मायावती के भी आदमी नहीं है ये। चेहरे से भले लग रहे हो, है नहीं कसम से। एक बार जोरदार ताली बजा करके Fajihat Gahamari. भैया इतना औकात पर सही है कि और ऊंचा करिए?
ठीक ठीक हो, ठीक।
सही हो? नहीं देखा नहीं, कवि को देख करके भैया नीचाई और ऊंचाई तय करे पड़ेला माइक के। स्वागत हो।
मेरे माइक पे आते ही आप लोग इस तरह से शांत होकर मेरी तरफ देख रहे हैं जैसे मेरी श्रद्धांजलि दी जाएगी। नहीं, जिंदा हो तो एक बार जोरदार ढंग से जीवित होने का प्रमाण दे। कहाँ से बजाओ हुआ मालिक? बड़ा अच्छा कार्यक्रम चल रहा है। राम रहीम की आसाराम की बात हो रही थी। कुछ पंक्तियां मैं कोई ज्ञान की बात नहीं करूंगा।
नहीं, आपको देख के प्रतीत भी नहीं होता है कि आप ज्ञान की बात। <laughs> स्वागत है गुरु।
ज्ञान से मेरा वैसा ही संबंध है जैसा मल्लिका शेरावत का कपड़ों से।
<laughs> क्या बात है बाबा बाबा बाबा।
मेरी कविता में आपको कहीं भी दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दिमाग लगाने की जरूरत इसलिए भी नहीं पड़ेगी क्योंकि मैं दिमाग लगा के कुछ कहता ही नहीं।
<laughs>
सच तो यह है कि मेरे पास दिमाग है भी नहीं।
क्या बात।
मैं तो उस टाइप की कविताएं करता हूं जैसे बस और ट्रेनों में नहीं बेचते हैं, झंडू बाम अभी लगाओ अभी आराम।
<laughs>
आप सबको प्रणाम कर रहा हूं। प्रणाम करने की आदत बचपन से ही रही है। पहले जब भी घर से बाहर निकलता था, जो भी सामने पड़ जाता था प्रणाम कर दिया करता था। एक बार गाय के धोखे में साढ़ को माता कह के प्रणाम कर दिया। क्या हुआ कुछ पता नहीं चला। एक हफ्ता बाद जब होश आया तो हॉस्पिटल में पड़ा था। तब से प्रणाम करना बंद कर दिया। और गुरु गुरु जी ये प्रणाम करने के भी खामियाजे भुगत जाने पड़ते हैं।
हाँ।
प्रणाम करने के भी नुकसान हो जाते हैं। कल मैंने एक बुजुर्गवार को प्रणाम किया। कल मैंने एक बुजुर्गवार को प्रणाम किया, छूटते ही उन्होंने आशीर्वाद दिया कि फजीहत जी खुश रहो, आबाद रहो, यहां रहो चाहे इलाहाबाद रहो, तुम्हें न ज्वर हो, न जूड़ी हो, न खांसी हो, तुम्हारा घर स्वर्ग जैसा हो, तुम स्वर्गवासी हो।
<laughs> वाह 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 वाह।
अभी हम लोगों का राष्ट्रीय पर्व वैलेंटाइन डे बीता।
<laughs>
नहीं, वैलेंटाइन डे राष्ट्रीय पर्व घोषित नहीं है तो घोषित हो जाना चाहिए। यही बात बुजुर्गों को खराब लगती है, और बुजुर्गों को खराब इसलिए लगती है कि इन लोगों के ज़माने में वैलेंटाइन डे था ही नहीं। अब हम लोगों के ज़माने में वैलेंटाइन डे आया है तो इन लोगों को बुरा लगता है। लेकिन सही बताऊं दमदार भाई कि इस बार वैलेंटाइन डे के दिन
देखा कल है ना, वही एक असर हो पूरा।
एक बार जोरदार ढंग से हर हर मा।
हर महादेव।
तो मैं कह रहा था इस, इस बार वैलेंटाइन डे के दिन दमदार भाई आपकी कसम खा के कर रहा हूं कि मैं भी पार्क में चला गया था।
हाँ। <laughs> यार रविदास हो।
मैंने एक लड़की को फूल दिया, जैसे ही फूल दिया उसने खींच के एक थप्पड़ मारा। मैंने कहा मैडम ये क्या मजाक कर रही हैं, वैलेंटाइन डे के दिन इतने प्यार से मैं आपको फूल दे रहा हूं, आप मुझे थप्पड़ मार रही हैं। लड़की ने कहा परेशान मत हो, ये अपने अपने चुनाव चिन्ह की बात।
<laughs>
अब मजा लीजिएगा, तालियां बजाइएगा। लड़की ने कहा अपने अपने चुनाव चिन्ह की बात है, तुम्हारा चुनाव चिन्ह फूल और मेरा चुनाव चिन्ह
हाय,
तालियां। अब तो है कि बाद में समझ में एक अच्छा हुआ लड़की कांग्रेसी थी, अगर कम्युनिस्ट की होती तो।
हाय,
थोड़ी देर बाद और समझ में कि यह भी अच्छा हुआ, अगर बसपा की होती तो।
हाय।
फिर वैलेंटाइन डे के दिन उस पार्क से जो चार पंक्तियां पैदा हुई वो चार पंक्तियां आपके हवाले करता हूं और उन चार पंक्तियों से आपका छमाही टेस्ट भी ले रहा हूं कि मुझे कितनी देर तक माइक पे रहना है।
हाँ, स्वागत, स्वागत है, स्वागत, स्वागत है गुरु।
ज्यादा देर तक माइक पर रह के अपनी इज्जत आबरू खतरे में डालना नहीं चाह रहा हूं।
<laughs>
वैलेंटाइन डे के दिन उस पार्क से जो चार पंक्तियां पैदा हुई आप तक रखता हूं कि अपनी दिलकश अदाओं से निमंत्रण मूक देती है,
वाह।
अपनी दिलकश अदाओं से निमंत्रण मूक देती है, गिरा के हुस्न की बिजली मेरा दिल फूंक दे,
हाय, हाय,
गिरा के हुस्न की बिजली मेरा दिल फूंक देती है, करूं मैं किस तरह से प्यार का इजहार तुम बोलो, करूं मैं किस तरह से प्यार का इजहार तुम बोलो, मैं उसको फूल देता हूं वो मुंह पे थूक दे।
हाय।
मतलब की बात जल्दी समझ जा रहे हैं। अब आपके चाल चलन का भी मुझे अंदाजा हो रहा है। एक समाचार दमदार भाई बड़ा सुर्खियों में था पिछले दिनों, एक भजन के बहुत बड़े गायक शादी कर लिए थे।
स्वागत। अच्छा।
बात वहीं से शुरू करता हूं कि मन मीरा सूर तुलसी में बसाने लगा हूं,
आहा।
मन मीरा सूर तुलसी में बसाने लगा हूं, पद भक्ति के रागों को गुनगुनाने लगा हूं, पद भक्ति के रागों को गुनगुनाने लगा हूं, जब से सुना जलोटा को जसलीन मिल गई, जब से सुना जलोटा को जसलीन मिल गई, सब काम धाम छोड़ भजन गाने लगा।
है, है। <laughs>
कुछ पंक्तियां और पढ़ता हूं।
वाह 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 वाह।
पिछले दिनों अभी राम रहीम बाबा की बात हो रहे थे, हो रही थी, गिरने की बात आदरणीय दमदार भाई कर रहे थे। इस देश में दो मूल्यों में गिरावट हुई है, एक नैतिक और दूसरा राजनैतिक।
हाँ। हम्म।
क्षमा चाहूंगा मैं, ये पंक्तियां मुझे नहीं पढ़नी चाहिए, लेकिन मैं ये टिप्पणी कर रहा हूं कि इस देश में दो मूल्यों में गिरावट हुई है, एक नैतिक और दूसरा राजनैतिक, और दो के भाव बेतहाशा बढ़े हैं, एक जमीनों के, दूसरा कमीनों के।
हम्म। <laughs>
बड़ा पिछले दिनों राम रहीम बाबा की बात कर अभी आदरणीय कर रहे थे, तमाम बातें कर रहे थे। पिछले काल में आपने देखा होगा कि ढेर सारे बाबा लोग पकड़े गए,
ए, ब- ये शांति से बैठो बच्चों,
बहुत सारे बाबा लोग पकड़े गए।
एकदम खामोशी से।
ये सिल, ये सिलसिला नहीं रुक रहा था।
जज-
आखिर ये क्यों नहीं रुक रहा था? मुझे लगा कि दमदार भाई की कानून से सजा से इस देश में धीरे धीरे डर अब समाप्त हो रहा है। तो मैंने मंथन किया तो मुझे समझ में आया और मैंने मोदी जी को इसका उपाय लिख के भेजा कि अगर मोदी जी हमारी बात मान लें तो ये जो सिलसिला बलात्कार का और बाबाओं का हो रहा है ये परमानेंट विराम लग जाएगा।
हाँ।
मैंने क्या पत्र लिखा मैं आपको बताता हूं कि जो देशद्रोही हो उन्हें सूली चढ़ाइए, जो देशद्रोही हो उन्हें सूली चढ़ाइए, पत्थर चलाने वालों पे गोली चलाइए।
हाँ, स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है। वाह।
ऐसा एक बार जोरदार ढंग से हर हर
बहुत बढ़िया। हर महादेव।
कि जो देशद्रोही हो उन्हें सूली चढ़ाइए, पत्थर चलाने वालों पे गोली चलाइए, यदि लिप्त दुराचार में कोई मिले बाबा, यदि लिप्त दुराचार में कोई मिले बाबा, ले जाके अस्पताल में बधिया कराइए।
वाह वाह, बहुत बढ़िया समर्थन है भाई इसमें, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिए पुलिस भी आपकी बात सुन करके तालियां बजा रही है।
पुलिस वाले लोग से मैं बहुत डरता हूँ।
का, का?
फिलहाल जितनी दूरी बनी हुई है उतनी ही रहे।
<laughs>
मुझे सकुशल घर भी जाना है। कुछ बातें और करता हूँ, उसके बाद क्योंकि लंबी लिस्ट है, बारह बजे तक समय की सीमा है।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल कर दीजिए।
अब
<laughs> हाँ, स्वागत है गुरु।
दरअसल में दमदार भाई का कोई कसूर नहीं है, इनकी आदत है कि जब भी कोई हास्य का कवि माइक पे आता है तो छेड़ना शुरू कर देते हैं, और जिसकी जो आदत पड़ जाती है वो कतई नहीं जाती।
<laughs> हाँ, अच्छा,
आप देखे होंगे, कहीं भी देखिए कि आप जिसकी जो आदत पड़ जाएगी वो नहीं जाएगी। मुझे वो घटना याद आती है कि मेरे गांव में एक सब्जी वाले के यहाँ बच्चा पैदा हो गया।
हाँ
सुबह सुबह मेरे घर आया, उसने कहा भाई साहब मेरे यहाँ बच्चा पैदा हुआ है।
हाँ।
मैंने कहा बच्चा कैसा है? उसने कहा बिल्कुल ताजा है।
<laughs> अरे वाह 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 वाह, क्या बात है।
आदत की बात है, आदत की बात है, जिसकी जो आदत पड़ जाएगी वो नहीं। एक एक घटना और याद आती है कि एक बस के कंडक्टर की शादी हो गई।
हाँ।
अब जिसकी जो आदत है वो जाएगी नहीं। बस के कंडक्टर की जब शादी हुई, प्रथम रात्रि में जब वो कमरे में जाने लगा, कमरे में गया, पत्नी पलंग पर एक किनारे सिकुड़ी सहमी सी बैठी हुई थी। कंडक्टर कमरे में गया, उसने कहा कि बहन जी थोड़ा सा उधर खिसकी, एक सवारी और आएगी।
<laughs> ओए, क्या बात है, वाह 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 वाह।
आदत, आदत की बात है। एक एक घटना और याद आ रही है। मैं, मैं यहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ, अपने गाजीपुर की बात कर रहा हूँ। मेरे यहाँ एक दरोगा जी की शादी हो गई।
हाँ।
अगर होंगे तो माफ करेंगे, यहाँ की बात मैं नहीं कर रहा हूँ।
हाँ।
मैं बहुत निरीह प्राणी हूँ।
<laughs>
मेरे यहाँ जब दरोगा जी की शादी हुई तो जिसकी जो आदत है वो जाएगी नहीं। प्रथम रात्रि में जब वो कमरे में गए, उन्होंने पत्नी से कहा तुम अपने विषय में सच सच बताओ, वरना थर्ड डिग्री अपनाऊंगा और तुम टूट जाओ। पत्नी सच सच, दमदार भाई, पत्नी सच सच बता दी, शादी ही टूट गई।
ओए, क्या बात है, क्या बात है, वाह। <laughs>
एक एक और मजे की घटना एक याद आ जा रही इसी बात पे।
अच्छा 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 अच्छा, नहीं नहीं नहीं, कसम खा के बताइएगा यहाँ की पुलिस अच्छी है कि नहीं?
बिल्कुल अच्छी है।
बस अच्छी है तो एक बार हत्थे चढ़ के देखिए।
नहीं नहीं, वो, वो इसलिए ना कि यहाँ जो दिया, दिया मेरे यहाँ बीस रुपया है, यहाँ का रेट मैं नहीं जानता हूँ। जो अनाप शनाप बकी है बीस रुपया दे दीजिए, माफ हो जाता है। अब यहाँ का मैं नहीं जानता हूँ, मैं बहुत डर रहा हूँ। एक
यहाँ पर उसी बीस रुपए का तेल खरीद के डंडे में लगाया जाता है इधर।
दमदार भाई, एक घटना और आदत पे आई, एक आदत पे और घटना मजे की याद आ रही है।
स्वागत स्वागत।
ये भी यहाँ की बात नहीं है, ये भी मेरे गाजीपुर की बात है।
हाँ। <laughs>
हमारे यहाँ छह के छह सपा वाले जीते हैं।
यहाँ आठों भाजपाई हो गए गुरु।
मेरे यहाँ एक विधायक जी की शादी हो गई।
हम्म।
अब विधायक जी की शादी हुई तो जिसकी जो आदत है वो तो जाएगी नहीं।
<laughs>
प्रथम रात्रि में विधायक जी जब कमरे की तरफ जाने लगे, पीछे पीछे समर्थक भी जाने लगे।
क्या बात है, वाह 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 वाह।
दरवाजे के पास विधायक जी जैसे मुड़ के पीछे देखे, समर्थक उनका दिमाग खराब हो गया। उन्होंने कहा तुम लोग जाओ, अब तुम लोगों का काम समाप्त हो गया। समर्थकों ने कहा नहीं विधायक जी, आप अंदर जाइए, हम आपका बाहर से समर्थन करेंगे।
हर हर महादेव।
असली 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 तालियां अब चाहिए कि थोड़ी देर बाद अंदर क्या हुआ मुझे नहीं पता, दस पंद्रह मिनट बाद समर्थक नारा लगाना शुरू कर दिया कि विधायक जी संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। एक रचना,
हाँ स्वागत स्वागत गुरु, स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है, आप पढ़िए, स्वागत है।
एक रचना पढ़ के मैं शहीद हो जा रहा हूं।
हाँ।
अक्सर दमदार भाई हमसे कहते रहते हैं कि फजीहत बड़ा बकबक बकबक बोलते रहते हो, बता सकते हो कि आदमी और भालू में क्या अंतर होता है?
हाँ।
मैंने कहा दमदार भाई ये तो कोई बेवकूफ भी बता सकता है। बोले इसलिए तुमसे पूछ रहा हूं।
<laughs>
इन्होंने कहा आदमी और भालू में क्या अंतर होता है? मैंने कहा साधारण सी बात है, भालू हजामत नहीं बनवाता, सेव नहीं करता। इन्होंने कहा तब एक बात और बताओ कि आदमी और बंदर में क्या अंतर होता है? मैंने कहा बंदर अंडरवियर नहीं पहनता। इन्होंने कहा तब एक बात और बताओ कि आदमी और कुत्ते में क्या अंतर होता है? मैंने कहा कुत्ता वफादार होता है।
क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह।
इन्होंने, इन्होंने कहा कि आदमी और कुत्ते में
ए, निकलो यहाँ
इनके ऊपर कुछ ऊपरी फेर हो गया है।
टेबल के नीचे।
आप इस तरह से बैठ जाइए जैसे कि आप पैदा ही ना हुए हो। तो दमदार भाई ने कहा कि आदमी और कुत्ते में क्या अंतर होता है? मैंने कहा कुत्ता वफादार होता है। इन्होंने कहा तब एक अंतिम बात बताओ कि आदमी और भ्रष्ट नेता में क्या अंतर होता है? और मैंने जो जवाब दिया, लगे कि मैंने सही जवाब दिया है, मेरा जवाब आप सबका जवाब है, तो भरपूर तालियों से छोटे कवि को आशीर्वाद दीजिएगा। इन्होंने कहा कि आदमी और भ्रष्ट नेता में क्या अंतर होता है? मैंने कहा आदमी थोड़ी सी कोशिश करे तो भ्रष्ट नेता बन सकता है,
हाँ हाँ हाँ, क्या बात है बाबा बाबा बाबा, बहुत अच्छा व्यंग है भाई, वाह,
भ्रष्ट नेता लाख कोशिश करे आदमी नहीं बन सकता।
लाजवाब।
तब इस चुनाव के बाद मैंने एक व्यंग की कविता लिखी, वो आपके सदन में रख रहा हूं और भरपूर तालियों से आपका आशीर्वाद।
स्वागत स्वागत है,
अब तक मैं हास्य सुना रहा था, मुझे वो पूरी उम्मीद है कि आप व्यंग पे भी मुझे उतना ही आशीर्वाद देंगे जितना मुझे हास्य पर दिया।
स्वागत स्वागत।
व्यंग की एक कविता पढ़ता हूं कि सड़े टमाटर की तरह गिर गया भाव, सड़े टमाटर की तरह गिर गया भाव जब नेताजी हार गए चुनाव,
आ,
सड़े टमाटर की तरह गिर गया भाव जब नेताजी हार गए चुनाव। एक तो महोदय अंगूठा छाप ऊपर से राजनीति पे फ्लाप, एक तो महोदय अंगूठा छाप ऊपर से राजनीति पे फ्लाप, चपरासी की नौकरी भी मुंह मोड़ने लगी, उधर महंगाई कमर तोड़ने लगी, कुछ भी करने को थे तैयार, तभी अखबार में देखा एक सर्कस कंपनी का इश्तहार, मैनेजर से जा किया गुहार, भैया दे दो हमें काम, भले कुछ भी देना दाम, आपके हर कार्य को निष्ठापूर्वक देखूंगा, आप कहें तो घोड़े गधों की लीद भी फेंकूंगा, आप कहें तो घोड़े गधों की लीद भी फेंकूंगा।
आ, वाह।
वैसे अभी अब तक की जिंदगी, वैसे अभी अब तक की जिंदगी गधों के बीच ही बिताया हूं, प्रमाण के तौर पे छह महीना विधायक रह के आया हूं। वैसे अभी अब तक की जिंदगी गधों के बीच ही बिताया हूं, प्रमाण के तौर पे छह महीना विधायक रह के आया हूं। मैनेजर बोला ये काम तो करने वाले हैं, पर एक काम है आपके लायक, आप शर्तिया कर लेंगे क्योंकि रह चुके हैं विधायक। दरअसल हमारे सर्कस का शेर मर गया है, आपको शेर बनना होगा, हमने उसकी खाल रख ली है, पहनना होगा और कटघरे में सिर्फ टहलना होगा। साथ में रखिए ये टेप रिकॉर्डर, जिसका बटन दबाने से शेर दहाड़ लगाएगा, तब पब्लिक को मजा आएगा। इतना सुनते ही नेता बेहया के फूल की तरह खिल गया, इतना सुनते ही नेता बेहया के फूल की तरह खिल गया, क्योंकि चरित्र के अनुरूप ही काम मिल गया। इतना सुनते ही नेता बेहया के फूल की तरह खिल गया, क्योंकि चरित्र के अनुरूप ही काम मिल गया। वह बोला हमने अब तक यही तो किया है, यह तो सिर्फ एक है, हमने अनेक खालों में जिया है।
यह तो सिर्फ एक है, यह तो सिर्फ एक है, हमने अनेक खालों में जिया है। तमाम नाटक और नौटंकी रच-, रचाता था। यहाँ टेप द्वारा शेर की दहाड़ बजानी है, वहां मंचों पे दिया सेक्रेटरी का भाषण बजाता था और मैं तो सिर्फ उस पे मुंह चलाता था। अगले शो में नेताजी खाल पहने थे बेहद खुश, बड़ी अदा के साथ कटघरे में गए घुस। शेर देख बच्चे हर्षाने लगे, उधर नेताजी उछल उछल कर दहाड़ लगाने लगे। तभी कटघरे में दूसरा शेर आया, तभी कटघरे में दूसरा शेर आया, इनकी तरफ मुंह करके दुगुने स्वर में गुर्राया। डर के मारे नेताजी दो पांव पर खड़े हो बचाओ बचाओ चिल्लाने लगे। डर के मारे नेताजी दो पांव पर खड़े हो बचाओ बचाओ चिल्लाने लगे। इधर दर्शक, इधर दर्शक, दो पैरों पर खड़ा शेर देख और जोर से ताली बजाने लगे।
हाँ।
इधर दर्शक दो पैरों पर खड़ा शेर देख और जोर से ताली बजाने लगे। तभी दूसरा शेर, तभी दूसरा शेर धीरे से डांट के बोला, वे चुप नालायक, मैं भी हूं तेरी तरह हरा विधायक।
<laughs>
तभी दूसरा शेर धीरे से डांट के बोला, बे चुप नालायक, मैं भी हूं तेरी तरह हरा विधायक। अरे झूठा, आज तू ही झूठ से डर गया।
हाँ।
अरे झूठा, आज तू ही झूठ से डर गया। अपने पर पड़ी तो चिल्ला रहा है बचाओ बचाओ, मैं मर गया। अपनी इंसल्ट होते देख पहले शेर को ताव आ गया। अपनी इंसल्ट होते देख पहले शेर को ताव आ गया। दोनों आपस में भिड़ गए, सर्कस में चुनाव आ गया, सर्कस में चुनाव आ गया, सर्कस में चुनाव।
वाह।